तो A और B हमने बना ली A बना ली और B हमने बना ली अब इस तरीके से हम इससे C बनाना है तो हमें A और B दोनों यहाँ पे base class में हमें access specifier के साथ दोनों के नम लिखने बढ़ेंगे A और B देखेंगे हम class keyword जो नई class बनानी है C colon sign फिर हमें public keyword के साथ पहले A यानि access specifier जो भी हो public प्रोटेक्टर जो भी हो A class फिर वापस कॉमा लगा के access specifier और या visibility mode भी बोलते हैं हमें से और दूसरी super class यानि base class या parent class भी इस तरीके से कॉमा लगा के हमें जितने से भी निकालना है नई उससे हम निकाल सकते हैं और इस तरह से अगर आप इस पर गॉर्ट होने तो देखेंगे आप इसको भी आसानी से बना सकते हैं इसको भी आसानी से बना सकते हैं और इस पूरे structure को भी आसानी से बना सकते हैं तो इस तरीके से हम type of inheritance को हम समझ सकते हैं और इससे related program हम बना सकते हैं लेकिन तब तक यह दि मेरी वीडियो आपके लिए उती होगी हो तो प्लीज लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना बुलें, ओके?